नवस्कार हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है लाइफ सिटीज देखे कुछ ऐसे शिक्षक हैं जिनकी नोकरी पर बड़ा खत्रा मंडरा रहा है आपको बता दें कि जिले के शिक्षकों के लिए बुरी खबर है जिहां इनकी नोकरी पर बड़ा खत्रा मंडरा रहा है ये कोई 100, 200, 300 शिक्षक नहीं है बलके इनकी तादाद 600 में है आपको बता दें कि 600 शिक्षकों के लिए बुरी खबर है और उनकी नोकरी कभी भी जा सकती है एजनसी और विभाग द्वारा आप डेटा का जुटान किया जा रहा है यानि कि इनकी लिए अब खत्रे की घंटी बज रही है आप सोच रहे होंगे कि भला इन्होंने ऐसा क्या कर दिया है इन्होंने ऐसी कौन सी गलती कर दी है कि इनकी नोकरी पर बड़ा खत्रा मंडरा रहा है तो आपको हम पूरी खबर यहां पर तफसील के साथ बताने जा रहे हैं कि आखर इन शिक्षकों का गुना क्या है हम आपको बताएंगे कि आखर इन शिक्षकों की नोकरी पर इतना बड़ा खत्रा क्यों मंडरा रहा है या और हम आपको यहाँ पर ये भी बताएंगे कि आखर ये किस जिले में हो रहा है तो आईए फिर आपको पूरी खबर हम तफसील से इस रिपोर्ट में बताते हैं देखें भोजपूर जिले में विभाग द्वारा पहले से बहाल 500 से ज्यादा अतिती शिक्षकों को हटाया जाएगा आपको मालूम है कि अतिती शिक्षक लगतार धरने पर बैटे हुए आपको बता दे कि इसके लिए शिक्षा विभाग ने कवायश शुरू कर दी है विभाग और एजिंसी के द्वारा कहा कहा कितने शिक्षक बहाल किये गए थे और उन्हें कब तक मान दे का बुकतार मिला है इसका तेजी स्कूल की जुटाया जा रहा है मालूम हो कि जिले में शिक्षा विभाग के द्वारा BPSC से शिक्षकों की योगदान देने के बाद सैक्डों स्कूलों में अतिती शिक्षकों की आविशकताब नहीं रही है राज मुख्यालिस से निर्देश मिलने के बाद जिले में इन शिक्षकों की बजापता सूची बनाई जा रही है संभावना जताए जा रही है कि इस माह के बाद उन्हें हटा दिया जाएगा आपको बता दें कि जिले में शिक्षा विभाग की द्वारा लगभग 135 शिक्षक और मीजी एजिंसी की द्वारा 500 से ज्यादा शिक्षकों की बहाली पहले की गए थी कुल मिलाकर 635 से ज्यादा बहाल शिक्षकों में से 40 के आसपास शिक्षक अभी भी नौकरी करेंगे चूकि उनकी स्थान पर कोई शिक्षक नहीं आए हैं जिस कारण वे शिक्षन का कारें करते रहेंगे लेकिन आपको हमने बता दिया है कि 600 जिहां 600 ऐसे शिक्षक हैं 600 अतिती शिक्षकों की नौकरी पर बड़ा खत्रा मंडरा रहा है और आपको हमने बताया है लगतार आपको लाइफ सिटीज ने ग्राउंड रिपूर्ट दिखाई है कि किस तरह से अतिती शिक्षक मांग कर रहे हैं कितना हंगामा कर रहे हैं उनके बीच कितनी निराशा है और अब ये बड़ी खबर भूचपूर जिले से निकल कर आ रही है जहां 600 शिक्षकों की नोकरी पर बड़ा खत्रा मंडरा रहा है और कभी भी उन्हें अपनी नोकरी से हाथ धोना पड़ सकता है तो ये आइप सिटीज बहुत शुक्रिया